हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम Philip Sidney की Sonnet-1 को स्टडी करने वाले हैं, जिसका नाम है Loving in Truth. इसको पब्लिश किया गया था 1591 में और सोर्स है इसका एस्ट्रोफिल इन स्टेला। एस्ट्रोफिल इन स्टेला के अंदर टोटल 108 सोनेट्स हैं और 11 सॉन्ग्स हैं, तो उसका ही एक पार्ट है ये हमारी Loving in Truth. अब बात करें एस्ट्रोफिल की, तो एस्ट्रोफिल का मतलब होता है स्टार लवर और स्टेला का मतलब होता है स्टार। तो एस्ट्रोफिल जो है स्टार लवर वो कौन है? Sidney, जो कि हमारे पोएट है। और स्टार क्या है? उनकी बिलवेड फेनेलोप। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। बात करें पोएट की, तो हमारे जो पोएट हैं Philip Sidney, वो एक इंग्लिश पोएट, कॉर्टियर, स्कॉलर और सोल्जर रहे हैं एलिजाबेथन एज के अंदर। और जो उनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं वो है सोनेट सीक्वेंस, जैसे कि Astrophel and Stella, a treatise, the defence of poesy, the defence of poesy और an apology for poetry, an epistoral romance, the countess of Pembroke Arcadia. तो ये सारे इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं जो कि इन्होंने अपने लाइफ टाइम में लिखे। अब हम इसे लाइन बाय लाइन डिस्कस करेंगे, तो लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप कोई भी पॉइंट मिस ना करें। तो सबसे पहले बात करते हैं सोनेट की, कि सोनेट होता क्या है। तो जो 14 लाइंस की पोएम होती है उसे सोनेट बोलते हैं। तो हमारे पोएट लिखते हैं, loving in truth and fain in verse my love to show, कि मैं सच्चाई से प्यार करना और वो सारी चीज़ों को दिखा रहा हूँ, एंड विलिंगली मैं अपने जो लवर है उसको दिखाना चाहता हूँ अपने वर्ड्स के थ्रू कि मैं उसे कितना प्यार करता हूँ। That she dear she might take some pleasure of my pain, कि वो ना शायद मेरा जो पेन है उससे थोड़ी खुशी ले ले, उससे थोड़ा सा उसे खुशी हो कि भाई देखो मेरे लिए कोई आदमी कितना तड़प रहा है। Pleasure might cause her read, reading might make her know, कि शायद जब वो इसे रीड करे तो वो मेरी चीज़ों को फील कर पाए, वो मुझे समझ पाए। Knowledge might pity win and pity grace obtain, कि शायद जब वो इन चीज़ों को पढ़ेगी तो मैं उसकी दया को विन कर सकूं और शायद वो अपना जो लव और पिटी है, ग्रेस है, वो मेरे ऊपर शावर कर सके। I sought fight words to paint the backless face of woe. तो वो क्या कह रहा है कि मैं जो अपने वर्ड्स हैं उनसे ना सारे अपने पेन्स और सोरोज को पेंट करना चाहता हूँ, मतलब लिखना चाहता हूँ, हाईलाइट करना चाहता हूँ उनको। Studying inventions fine her wits to entertain. तो वो बोलते हैं कि मैं फाइन इन्वेंशंस को स्टडी कर रहा हूँ। फाइन इन्वेंशंस यहाँ पे क्या है? क्लासिकल literature, कि भाई मैं क्लासिकल literature को पढ़ रहा हूँ ताकि मैं वहाँ से कुछ आइडियाज़ ले सकूँ, कुछ वर्ड्स सीख सकूँ, ताकि मैं अपनी वर्क के थ्रू अपनी जो बिलवेड है उसे इम्प्रेस कर दूँ। Of turning others leaves to see if thence would flow From there. तो यहाँ पे क्या करें कि I am turning others leaves. Turning other leaves का मतलब है मैं दूसरों के पेजेस को पलट रहा हूँ। To see if thence, thence का मतलब है फ्रॉम देयर, कि शायद मैं वहाँ से कुछ ले सकूँ। To see if from there would flow, कि वहाँ से शायद मैं कुछ नया सीख सकूँ। Some fresh and fruitful showers upon my sunburned brain, कि जो मेरा ब्रेन है ना वो बिल्कुल अब नम पड़ चुका है, मतलब I can not think anything. तो शायद अगर मैं क्लासिकल literature पढ़ूँगा तो मेरे अंदर की क्रिएटिविटी जाग जाए, मुझे कुछ आइडियाज़ मिल जाए, मुझे कुछ नए वर्ड सीखने को मिले। But words came halting forth wanting invention stay. अब क्या हो रहा है कि जो वर्ड्स हैं those are halting. Halting मतलब है स्टॉपिंग, मतलब कि वो बहुत ही रुक रुक कर आ रही हैं, एक स्मूथ तरीके से मुझे वो सारी चीज़ें नहीं मिल रही। और जब मुझे स्मूथ तरीके से नॉलेज नहीं मिल रहा तो फिर मैं जो अपना आउटपुट निकाल पा रहा हूँ वो भी स्मूथ नहीं है। Invention nature's child fled step dame studies blow. तो यहाँ पे वो बोलता है कि जो आइडियाज़ हैं या फिर जो इन्वेंशंस हैं दे आर नेचर्स चाइल्ड। तो जब वो दूसरे के वर्क्स को पढ़ता है तो उसका खुद का इमेजिनेशन चला जाता है। तो यहाँ पे वो लिखते हैं ना कि fled step dame studies blow, कि जो हमारा खुद का जो एक इमेजिनेशन है वो निकल के चला जाता है। And others feet still seem but strangers in my way, कि हाँ मैं दूसरों के वर्क्स पढ़ रहा हूँ बट इट सीम्स लाइक कि बहुत स्ट्रेंज चीज़ें हैं, मैं उनसे रिलेट नहीं कर पाता हूँ, वो मेरी खुद की चीज़ें नहीं हैं। Thus great with child to speak and helpless in my throes. Throes का मतलब होता है सेवर पेन, मतलब बहुत ज़्यादा पेन, कि एक बच्चे की तरह जैसे एक बच्चा अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता ना, उसी तरीके से जो हमारे पोएट हैं वो भी बहुत ही स्ट्रगल कर रहे हैं खुद को एक्सप्रेस करने के लिए। उनको ना तो कोई अच्छा वर्ड मिल रहा है, ना ही वो समझ पा रहे हैं कि भाई वो अपनी बातों को कैसे आगे रखें। Biting my tyrant pen, beating myself for spite, कि मैं खुद को बहुत फोर्स कर रहा हूँ। मैं अपने पेन को ऐसे बाइट करते हैं ना, हम थिंक करते हैं जब, तो सोचते वक्त हम अपने पेन को ऐसे काट रहे होते हैं, तो एक तरीके से वो ये बोलना चाह रहा है कि मैं अपने आप को काफ़ी मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि भाई लिख दे कुछ, लिख दे, बट आई कैन नॉट, मैं मतलब कहीं से इंस्पिरेशन नहीं ले पा रहा हूँ, मैं खुद को बहुत ही फोर्स करने के बाद भी अच्छा नहीं लिख पा रहा हूँ। Fool said my muse to me, look in thy heart and write. Thy का मतलब होता है योर्स। तो कहता है कि जो मेरी म्यूज़ है, म्यूज़ का मतलब होता है एक इंस्पायरिंग स्पिरिट जो कि उसे मोटिवेट कर रही है। तो बोलते हैं कि मैं जो मेरी म्यूज़ है वो मुझे बोलती है कि ओ फूल, तुम दूसरों की चीज़ों को मत झांको, तुम अपने दिल के अंदर झांको और तब लिखो, फिर तुम देखना तुम कितना अच्छा लिख पाते हो। क्योंकि अगर आप किसी और की चीज़ों को कॉपी करते हैं तो फिर वो चीज़ इतने अच्छे से आप नहीं कर पाते, लेकिन if you follow your heart तो फिर आप उस चीज़ में अपना हंड्रेड परसेंट दे के सारे एफर्ट्स डाल के you bring something amazing and excellent. यहीं पे जो आपका सोनेट है वो ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है उसे आप पूछ सकते हैं। I will meet you in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.